चलिए सर अब हम बात करते हैं। सबसे पहले आपके एग्जाम बहुत पास आने वाले हैं और बहुत पास क्या मान लो आ ही गया। अब कॉस्ट का जो फर्स्ट एग्जाम, जैसा आप बता रहे हैं कि फर्स्ट एग्जाम जो है वो आपका कॉस्ट का पेपर का पड़ेगा आपका थर्टी मई। अब बच्चों के क्या-क्या डाउट हैं, क्या-क्या क्वेरी हैं, इस वीडियो में क्या-क्या डिस्कस करेंगे, मैं एक बार वो बता दूं कि सर कौन से चैप्टर में क्या ऑप्शंस आएगा, कितने नंबर का थ्योरी आएगा, सर हमें किस हिसाब से पढ़ना चाहिए और किस हिसाब से क्लासेस होना चाहिए। तो सबसे पहले मैं बता दूं, जो बच्चे कोर्स के अंदर हैं उन सभी बच्चों के जो फोल्डर्स हैं वो अपडेट हो चुके हैं, आज ही अपडेट हुए हैं। उसके अंदर सारी की सारी क्लासेस डल चुकी है और स्टार मार्क्स भी लग चुके हैं। कल एक उन स्टार मार्क्स का पीडीएफ भी कोर्स कंटेंट के अंदर अपडेट हो जाएगा, जिसमें कोई चिंता नहीं करना है। तो आपका कंटेंट पूरा अप टू डेट, जो चैप्टर कुछ पेंडिंग थे वो रिकॉर्डेड डल चुके हैं आपके, तो उसमें भी कोई दिक्कत नहीं है। ऑलमोस्ट आपका 95% मान के चलो पार्ट खत्म हो चुका है, 5% जो है वो हम लाइव क्लास में कवर कर लेंगे। तो सर कॉस्ट के अंदर सबसे पहले बात कर लेते हैं सर हमारे चैप्टर्स क्या हैं और किस चैप्टर को करना चाहिए। मैं नंबरिंग से स्टार्ट कर देता हूं, फिर मैं ऑप्शन पे आ जाऊंगा। नंबर वन, सबसे पहले तो बच्चों आपको करना चाहिए कॉस्ट शीट। कॉस्ट शीट सबसे पहले करना चाहिए कॉस्ट शीट। नंबर दो पे आपको करना चाहिए सर रिकंसलेशन, रिकंसलेशन जिसे सीआरएस भी कहते हैं, cost reconciliation statement, cost reconciliation statement. Sir number तीन पे कौन सा चैप्टर करना चाहिए? सर नंबर तीन पे आपको करना चाहिए मटेरियल, मटेरियल। सर नंबर चार पे कौन सा चैप्टर करना चाहिए? Sir contract, contract, contract account. Sir number पांच पे कौन सा चैप्टर करना चाहिए? सर नंबर पांच पे कर सकते हैं process, process account. Sir number छह पे कौन सा चैप्टर करना चाहिए? Sir, sir machine hour rate, machine hour rate. Sir number सात पे कौन सा चैप्टर करना चाहिए? सात पे करना पड़ेगा आपको सर, <clears throat> सात पे करना पड़ेगा आपको सर्विस कॉस्ट, सर्विस कॉस्ट। मैं सीक्वेंस बता रहा हूं जिसमें आप कंफर्टेबली चैप्टर को करेंगे। जो बच्चे नए ज्वाइन हुए हैं या जो बच्चे ज्वाइन होने का सोच भी रहे हो, क्योंकि ये सेम वीडियो मैं यूट्यूब पे भी अपलोड कर दूंगा तो उनको भी अच्छे से गाइडेंस मिल जाए सारी चीजें। I am late, बच्चे कह रहे हैं I am late. Number eight पे करना चाहिए sir overhead distribution, overhead distribution.
सर नंबर नाइन पे क्या करना चाहिए सर? नंबर नाइन पे करना चाहिए आपका कौन सा रह गया चैप्टर सर? चैप्टर रह गया आपका इंटीग्रेटेड। बेसिकली ये थियोरिटिकल है, ठीक है ना। तो लगभग लगभग हमारे चैप्टर ये हैं। मैं एक बार इंडेक्स फिर से आपका देख लूं कि सर इंडेक्स से पूरा मैच कर दिया, एक आध चैप्टर रह तो नहीं गया। बुक तो बता ही रखा है, ये भी हो गया, हो गया, हो गया। लेबर रहता है ना, लेबर मुझे याद है रहता है। Single output, activity based costing, job based costing, operating cycle, control हो गया, रिकंसिलेशन हो गया, इंटीग्रेटेड, सब कुछ हो गया भाई साहब। अब ये चैप्टर वो हैं जो एग्जाम में हंड्रेड परसेंट श्योर श्योर आपके आएंगे ही आएंगे इसमें से क्वेश्चन, लेकिन और में भी होंगे। अब वो चैप्टर लिख रहा हूं जो कि आपकी किताब सिलेबस का पार्ट है, लेकिन उसमें से क्वेश्चंस आने के चांसेस बड़े ही कम रहते हैं। हाँ लेबर, सर बच्चे कह रहे हैं सर लेबर तो भूल ही गया, बिल्कुल लेबर। अब मैं इधर इस साइड में वो चैप्टर लिख रहा हूं जो कि करा दिए हैं लेकिन कम चांसेस रहते हैं, जैसे कि सिंगल आउटपुट, जैसे जॉब बैच कॉस्टिंग, जैसे बाय प्रोडक्ट। ये कुछ ऐसे तीन चैप्टर लिखे हैं जो कि आपके सिलेबस का पार्ट है, लेकिन इसमें से आने की संभावना बहुत कम रहती है नॉर्मल के अकॉर्डिंग। अब हम बात करते हैं सर किस चैप्टर को कितने दिन में आप एक अगर पैरामीटर लेके चलें स्टैंडर्डाइज फॉर्म में कैसे कर लें, क्योंकि आपका एग्जाम 30 मई को है तो आपके पास मात्र 15 दिन ही बचे हैं। 15 दिन में किस तरीके से हमें यूटिलाइज करें और कौन से चैप्टर को कैस, किस तरीके से करना है, उन सारी बातों को हम बात करेंगे, ठीक है। सबसे पहले कॉस्ट शीट को करने में आपको ज्यादा से ज्यादा वन एंड हाफ डेज लगाना है। अब मैं जब वन एंड हाफ डेज लिख रहा हूं तो मैं ये मान के चल रहा हूं कि एक दिन में आप तीन घंटे की कॉस्टिंग की पढ़ाई करोगे, तो यानी साढ़े चार से पांच घंटे मान के चलो कॉस्ट में लगाना है। कितने? साढ़े चार से पांच घंटे। कल मैं टाइमिंग के साथ वीडियो डाल दूंगा, मतलब टाइमिंग किस चैप्टर में कितना टाइम देना चाहिए, वैसे मैं अभी बता रहा हूं आपको। इसके बाद आगे देखा जाए सी एस, सी आर एस में कितने लगाने हैं सर? आपको दो दिन लगाने हैं, यानी टोटल दो दिन लिखूं मैं तो दो दिन का मतलब कितने टाइम हो गए? छह दिन, छह घंटे हो गए एक दिन में। मैं मान के चल रहा हूं एग्जाम आ गए हैं और आप सभी स्टूडेंट बहुत मतलब एग्जाम को लेके बहुत ज्यादा चिंतित भी और बहुत ज्यादा आप सोच भी रहे हैं कि यार एग्जाम आ गए हैं तो आप तीन घंटे तो इस सब्जेक्ट को देंगे, स्पेशली प्रैक्टिकल सब्जेक्ट है। इसके बाद मटेरियल सर कम से कम दो दिन, कम से कम की बात कर रहा हूं मैं, ये दो दिन, हालांकि दो दिन से भी ज्यादा लग सकता है, इसके अंदर मैं प्लस वन भी डाल दूं कि एक दिन ऊपर नीचे हो सकता है। और मैंने तीन घंटे आपको स्टैंडर्ड टाइम दिया है, अगर आपकी इच्छा करे तो आप तीन से थोड़ा बहुत बढ़ा लो तो आपकी परेशानी कम हो सकती है एग्जाम टाइम पे। इसके बाद कॉन्ट्रैक्ट में सर, कॉन्ट्रैक्ट में दो दिन सर, प्रोसेस में, प्रोसेस में तीन दिन, सर मशीन आवर रेट में सर तीन दिन, सर्विस कॉस्ट में सर दो दिन, एक दिन भी इनफ है वैसे तो, ओवरहेड डिस्ट्रीब्यूशन में एक दिन, लेबर के अंदर दो दिन, और थ्योरी ये है थोड़ा सा जर्नल एंट्री बेस है, एक दिन है। तो अगर मैं डेज अभी भी काउंट करूँ तो दो, दो चार, दो छह, तीन नौ, दो ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, तीन अठारह, उन्नीस, बीस दिन के आसपास हो रहा है सारा का सारा दिन। तो सर बीस दिन में तो आप प्लान बता रहे हो, पेपर पंद्रह दिन में कैसे करें? अब हम बात करेंगे, ये तो टाइम बता दिया, कुछ बच्चों के पास तो जेन्युइनली बीस दिन भी है और बीस दिन से ज्यादा भी है, इतने टाइम देने चाहिए। अब कहाँ कहाँ पे आप टाइम को रिडक्शन कर सकते हो और कहाँ कहाँ पे टाइम को बचा सकते हो, वो बातें सुन लो आप। कहाँ कहाँ पे टाइम को बचा सकते हो आप। मशीन आवर रेट में जहाँ मैंने तीन दिन दिया है, इसको दो दिन में कवर भी कर, करा जा सकता है, तीन दिन ज्यादा लिखा है। इसके बाद सर मैंने प्रोसेस में तीन दिया है, तो वैसे प्रोसेस में तो जेन्युइनली तीन से ज्यादा दिन ही लग जाएँगे आपके। अब सर पढ़ने का क्या तरीका होना चाहिए वो बता दें, फिर ऑप्शन। पढ़ने का तरीका है कि मैंने अगर आपको पांच घंटे या छह घंटे पढ़ने को बोला है तो क्लास के मैंने हर पीडीएफ के मतलब जो आ, क्लास को अरेंज किया है, पहली क्लासेस में सब बाहर बिल्कुल एक्यूरेट लिख दिया है। अगर मैं आपको दिखा भी दूं तो बहुत सारे बच्चों को दिख जाएगा, क्योंकि आज अपडेट हुआ है, शायद आपके पास नोटिफिकेशन आ गया हो। अगर नोटिफिकेशन नहीं आया है तो वो आपको पता चल जाएगा, अभी थोड़ी देर में आप चेक करोगे। तो आज जो मैं पढ़ाने वाला था ओवरहेड डिस्ट्रीब्यूशन, मैंने कहा वो अच्छे से रिकॉर्ड कर ही लिया है तो उसको डाल दिया जाए। तो आप देखेंगे यहाँ पे, ये देखिए, ठीक है। अब आप देखेंगे कि 2024 की क्लासेस, इसके अंदर जब आप जाएँगे तो जैसे इंट्रोडक्शन भी लिखा है, कॉस्ट शीट के बारे में लिखा है, इसके अंदर सब कुछ लिखा है, डिफरेंट मटेरियल, लेबर, एक्सपेंस क्या क्या है, उसके अकॉर्डिंग एक एक क्वेश्चन करना है। और देखो जहाँ मैंने स्टार मार्क लगा दिया है, यानी जनरली वो क्वेश्चंस आपके लिए इंपॉर्टेंट है, स्टार मार्क वाले क्वेश्चन कर लेने हैं आपने, इसको छोड़ना नहीं है। इस टाइप के पेपर में आने के संभावना चांसेस बहुत ज्यादा रहते हैं, तो सभी पे देखो आप स्टार मार्क मैंने लगा दिए हैं जिस जिस क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। तो भले ही एक चैप्टर के अंदर अगर बीस है तो बीस में से मैंने स्टार मार्क लगा के उसको आपको बहुत कम प्रिसाइज बेसिस पे, मतलब बहुत कम करने की कोशिश करी है ताकि आप कर लोगे। अब बच्चे कह रहे हैं सर थ्योरी, थ्योरी का भी मैं दिखा देता हूं, हालाँकि मैं सोच रहा हूं कि थ्योरी में थोड़े से अलग से और डालूं। आप जाओगे प्री रिकॉर्डेड वाले सेक्शन में और यहाँ पे देखो आपको इंपॉर्टेंट नंबर भी गिवन है जिसमें आपके डाउट रेगुलरली बेसिस पे सॉल्व भी हो रहे हैं। प्री रिकॉर्डेड में जाओगे तो जब आप प्री रिकॉर्डेड में जाओगे तो ऐसे केस में लेबर है, आउटपुट है, लास्ट ईयर का आपको इसमें जाना है। इंपॉर्टेंट थ्योरी, थ्योरी को इकतीस मिनट और एक यहाँ पे थ्योरी का डाला हुआ है लगभग लगभग एक घंटे का। इन थ्योरी को करोगे 110% इसी में से थ्योरी आएगा, प्री रिकॉर्डेड वाले में से मिल जाएगा। तो कंटेंट आज अपडेट किया, बहुत दिनों से बच्चे परेशान हो रहे थे कि सर कब होगा, तो थोड़ा टाइम लग गया, लेकिन कंटेंट अप टू डेट हो गया है। सर पढ़ने का क्या तरीका होगा? सिंपल सी तरीका है। अब देखो मैं कहूँ कि आप बुक बाय कर लो तो नॉट, मतलब आपको बेनिफिट नहीं मिलेगा। हाँ, अभी आपको फिलहाल जो मेरी वीडियो से कॉन्सेप्ट किया और चार क्वेश्चन किया, हमेशा याद रखना, एक कॉन्सेप्ट किया, हर जिसका कॉन्सेप्ट है उसके साथ साथ दो से तीन मतलब चार क्वेश्चंस मान लो कर लो। ये करने के बाद उसका टेन ईयर में से सीधा क्वेश्चन करो, टेन ईयर में से सीधा सीधा क्वेश्चंस करो। हो सकता है टेन ईयर के अंदर कुछ एक पॉइंट में रुक जाओ तो वो डाउट के लिए, उसके ऊपर मैं अब बहुत जल्दी एक्टिवली आपके रिप्लाई भी कर रहा हूं और करूंगा भी। इंटरनल, अभी इंटरनल असाइनमेंट की बात करेंगे, बहुत बच्चे कर रहे हैं डेफिनेटली इंटरनल असाइनमेंट क्यों नहीं आ रहा, पहले हम इसकी बात कर लेते हैं, लास्ट में जाते जाते इंटरनल असाइनमेंट का भी सॉल्यूशन निकाल लेंगे। तो ये पूरा का पूरा आपका सिलेबस है, पूरा का पूरा इस तरीके से करना है। अब बच्चे बोलते हैं सर उस हिसाब से बताओ ना, मैंने बोला किस हिसाब से सर, चॉइस। आपका पहला क्वेश्चन कॉस्ट शीट और सीआरएस में से चॉइस आएगा, ये चॉइस में बनेगा क्वेश्चन, ठीक है। और साथ के साथ ये ए पार्ट बी पार्ट करके बने और इसके साथ कुछ थ्योरी भी रहेगा। एक क्वेश्चन ये बन गया आपका। Question नंबर टू आपका बनेगा मटेरियल और लेबर में से चॉइस आ जाएगा। ये बन गया आपका क्वेश्चन नंबर टू। इसमें थ्योरी भी रहेंगी, बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है थ्योरी के पॉइंट ऑफ व्यू से मटेरियल। थ्री, थ्री आपका कॉन्ट्रैक्ट, सॉरी थ्री कॉन्ट्रैक्ट, चलो कॉन्ट्रैक्ट ही लिख देते हैं, एंड प्रोसेस में से चॉइस आएगा। और ये सारे चॉइसेस मैं बता रहा हूं पास जितने भी क्वेश्चन है उसके हिसाब से। आप ये मत समझना कि यार एक आ रहा है तो प्रोसेस छोड़ के चले जाओ, समय बचा है आपको करके जाना चाहिए। नंबर चार ओवरहेड, जिसके अंदर मशीन आवर रेट है और इसके चॉइस में आ जाएगा ओवरहेड, ये डिस्ट्रीब्यूशन वाला आ जाएगा। नंबर पांच सर्विस कॉस्ट, इसके ऑप्शन में आ जाता है हमारा इंटीग्रेटेड नॉन इंटीग्रेटेड, और साथ के साथ यहाँ पे थ्योरी भी कनेक्ट रहेगा आपका, छोटे छोटे वन मार्क्स के थ्योरी पांच क्वेश्चंस आते हैं उसमें। तो पेपर का चॉइसिंग का इस तरीके से सारा सिनेरियो है। आपके एग्जाम में सिर्फ और सिर्फ मात्र पांच क्वेश्चन आएंगे और पांच क्वेश्चन को आपको इस वे में करना है। होपफुली आपको ये बातें समझ में आ गई होगी। बहुत सारे बच्चों का कहना है सर प्लीज इंटरनल बता दो। इंटरनल में सेट पेपर आए हुए हैं, सेट पेपर में मैंने तीन पेपर सॉल्व किए हैं, तीनों सेट को मैं अपलोड कर दूंगा। जिसका जो सेट है वो लकली जिसको मिल गया वो मिल गया, जिसको नहीं मिला उसको कुछ नहीं कर सकते। अब यहाँ पे ये भी हो रहा है जो दो चांसेस आपको मिल रहे हैं, एक बार आपने सेट पेपर में सॉल्व किया, दूसरी बार जब आप करने जाते हो सेट पेपर को सॉल्व तो वो सेट पेपर नहीं आएगा, उसको चेंज करके दिया जा रहा है।
ये दिक्कत आ रही है। सिर्फ कॉस्ट के सेट की बात कर रहा हूं मैं, क्योंकि सारे पेपर में ये नहीं है। कॉस्टिंग का मैंने देखा है तो कॉस्टिंग में ये है। कुछ बच्चे कह सकते हैं हमारे इस सब्जेक्ट का पेपर ऐसे है, मैं कह रहा हूं कि भाई बहुत सारे ऐसे सब्जेक्ट है जिसमें कोई सेट पेपर नहीं बना और बहुत सारे ऐसे सब्जेक्ट है जिसके अंदर सेट पेपर बने हैं, जिसमें से कॉस्ट में सेट पेपर बना है, इसलिए मैं उसमें इंटरनल असाइनमेंट नहीं डालना चाहता। लेकिन आप कहते हो तो मैं अपलोड कर दूंगा और उसके हिसाब से जितने भी हो सकें दो से तीन उसके हिसाब से देखोगे। अब मुझे लाइव क्लास में इतने सारे बच्चे हैं, किसी ने भी चैप्टर में डाउट, कोई बात नहीं, डाउट तो सॉल्व होगा। अभी मुझे ये बताओ, सेट किसी ने भी कॉस्ट का इंटरनल दिया उसके मैक्सिमम मार्क्स कितने आए? कॉस्ट का इंटरनल दिया मार्क्स कितने आए बताइए अभी जो बच्चे लाइव क्लास में हैं। और एक चीज और, बहुत सारे बच्चे, मैं ये वीडियो हालांकि यूट्यूब पे जा रही है, तो सर 56 आए हैं मेरे राजा के, प्रोग्राम है ऑनर से राजा, मैं इस पे भी कर दूंगा, यूट्यूब पे भी डाल दूंगा, लिंक भी दे दूंगा, सब जगह कर दूंगा। स्नेहा का कहना है सर 60 आए हैं, आपका प्रोग्राम है ऑनर से, ये बताओ। दिव्या 50। स्नेहा का कहना है प्रोग्राम है मेरे 60 आए हैं। अब एक बार स्नेहा अपना पेपर भेज देना। और मैं सिर्फ 60 आए हैं इसलिए क्योंकि मैं एक ना सेट पेपर पता नहीं क्या आया है भगवान जाने। अगर स्नेहा आप पेपर भेज सकते हो तो जो कंप्लेंट वाला नंबर है तो प्लीज सभी बच्चों को मैं एक ही रिक्वेस्ट करूंगा, आप सभी ने स्क्रीनशॉट लिया होगा ताकि मैं जल्दी से जल्दी और सारे पेपर देख के शायद 60 से ऊपर 56 से ऊपर जो भी बन पाए मैं आपके उसके करके मैं आपकी हेल्प कर पाऊं। मेरा कहना यह है। ये वीडियो यूट्यूब पे आ रही है और मान लो आप देख रहे हो तो यूट्यूब पे भी देख रहे होगे। जो बच्चे एनरोल हैं उनके सारा का सारा सिलेबस खत्म हो गया, यूट्यूब पे थोड़ा सा डिले डल रहा है और उस पर थोड़ा और डिले हो सकता है, तो मैं कहूंगा जिन बच्चों को एनरोल करना है फ्रेश में वो बच्चे एनरोल कर लेंगे। डिस्क्रिप्शन में नंबर लिंक है, वहां पे पूछ के आप इजीली कर सकते हैं। तो मुद्दे की बात है सर, आपको पढ़ना पड़ेगा, बिना पढ़े कुछ भी नहीं होगा। नहीं पढ़ोगे तो प्रॉब्लम में आ जाओगे। सेमेस्टर चार में ईआर का मतलब है छह आपका मुश्किल में फंस जाना, इस बात का ध्यान रखना है। सर मैंने स्क्रीनशॉट लेने नहीं लिया, मैंने स्क्रीनशॉट लेने नहीं लिया, पता नहीं अब। बिल्कुल सर्विस कॉस्ट खत्म है, उसके वीडियो अपडेट करें हैं आज कर देंगे।